स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे contiguous and non contiguous memory allocation के ऊपर। Contiguous and non contiguous memory allocation. देखिए, आपको पता है जब हम किसी भी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करते हैं तो वो सेकेंडरी स्टोरेज से होकर पहले कहाँ लोड होती है, हमारे मेन मेमोरी में। तो मेन मेमोरी में कैसे एलोकेट होगी, वो दो तरीके होते हैं, एक contiguous allocation and non contiguous allocation. Contiguous का मतलब कि आपके जो मेन मेमोरी है, सपोज कर लीजिए हमारे पास कोई मेन मेमोरी है, ठीक, तो यहाँ पे हमारा क्या है, ब्लॉक्स बने होते हैं, ठीक, उसमें आपके एलोकेट, मतलब सेम अगर सपोज कर लीजिए मेरे पास टेन एम बी की कोई मेमोरी मेमोरी अवेलेबल है, तो क्या होगा, ये इसके ब्लॉक बने हैं, सपोज कर लीजिए टू एम बी की ब्लॉक्स बने हैं या अलग अलग डिफरेंट साइज़ के भी बने हो सकते हैं, तो उसमें Contiguous होता है। नॉन Contiguous की जहाँ पे उसे अवेलेबल मिलेगा वो ब्लॉक वहाँ पे एलोकेट हो जाएगी। तो अगर हम Contiguous memory allocation की बात करें तो यहाँ पे दो तरीके की Contiguous allocation होता है, दो तरीके का होता है। पहला आपका होता है फिक्स्ड एंड दूसरा वाला होता है वेरिएबल, ठीक है। तो fixed vari fixed contiguous memory allocation क्या होता है और वेरिएबल, उसमें दोनों में डिफरेंस है। फिक्स का मतलब हो गया कि हमने अपनी मेमोरी को कुछ ब्लॉक्स में डिवाइड कर लिया। फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने ये एग्जांपल लिया है कि हमारा टेन एम बी की कोई मेन मेन मेमोरी है और उसको मैंने डिवाइड किया है, कुछ जैसे टेन है तो हमने टू एम बी का ले लिया, तो फिक्स उसमें ले लिया कि टू एम बी के सारे पार्ट्स होंगे। या फिर हम कह सकते हैं कि आ, किसी का साइज़ डिफ़र भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल मैंने ले लिया, इसमें मैंने एक आपका ले लिया थ्री एम बी का, फिर हमारा क्या हो गया, फिर से एक एक मैंने और पोर्शन बना लिया थ्री एम बी का एंड बाकी मैंने टू एम बी के। तो इसमें क्या है, आपके डिफरेंट साइज़ के हैं, सेम साइज़ का ब्लॉक नहीं है, ठीक है। तो दोनों तरीके में से कोई भी हो सकता है, बट ये मेरा फिक्स क्यों कहलाएगा, क्योंकि ये ऑलरेडी ब्लॉक्स जो हैं डिवाइडेड है, इसमें हम इसमें आ, बाद में नहीं कर रहे हैं। जो भी मुझे प्रोसेस आपको आ, इसमें लोड करनी होगी या मेमोरी एलोकेट करानी होगी, तो जितने ब्लॉक्स आपके पहले से बने हुए हैं उन्हीं में कराऊंगी मैं, ठीक है। तो ये फिक्स्ड हो गया। अब प्रॉब्लम क्या आती है यहाँ पे, दो फिक्स्ड जो कन, आपका Contiguous फिक्स्ड memory allocation है, इसमें दो प्रॉब्लम्स आपकी आ जाती हैं। फॉर एग्जांपल कि इसी को एग्जांपल को हम ले रहे हैं कि हमारे पास कोई थ्री एम बी का आया, सपोज कर लीजिए हमने यहाँ पे मेमोरी एलोकेट करा दी, ये मेमोरी यूज्ड हो गई, ठीक। फिर हमारे पास क्या आई, टू एम बी की आई और हमने यहाँ पे एलोकेट करा दी, ये अवेलेबल थी। अब हमारे पास कोई मेमोरी एलोकेट होती है, थ्री एम बी का फुल हो गया, टू एम बी का फुल हो गया। अब एक कोई आ जाती है फॉर एग्जांपल फोर एम बी की, ठीक। तो हमारे पास अवेलेबल मेमोरी तो है, टोटल स्पेस कितना है, अगर हम फ्री स्पेस देखेंगे तो हमारे पास कितना स्पेस है, फाइव एम बी का, थ्री प्लस टू एम बी जो हमारे पास है, टोटल कितना है, फाइव एम बी हमारे पास अवेलेबल है। लेकिन क्या हम इसे स्टोर करा सकते हैं या एलोकेट करा सकते हैं? नहीं करा सकते, क्योंकि ये हमारा Contiguous memory allocation, contiguous का मतलब कि हमें एक साथ चाहिए थी, लेकिन इससे पहले क्या है, अगर मैं फाइव एम बी की है तो पहले ये लगातार मुझे मिलनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या है, थ्री एम बी का फ्री स्पेस है, लेकिन दूसरी बार आपकी जो टू एम बी का है वो ब्लॉक फ्री नहीं है, उस पर ऑलरेडी कोई प्रोसेस लोडेड है, तो दो टू एम बी उसके बाद फ्री है। तो ये जो प्रॉब्लम है हमारी क्या कहलाती है, external fragmentation. External fragmentation means external fragmentation क्या होता है, फिर से समझ लीजिए कि अगर कोई भी स्पेस हमारा जो है फ्री स्पेस आपका ग्रेटर देन होगा किससे, रिक्वेस्टेड मेमोरी से, मतलब रिक्वेस्ट कितनी की जा रही है, फोर एम बी की जो रिक्वेस्टेड है, ठीक है, रिक्वेस्टेड मेमोरी कितनी है, फोर एम बी, जो कि कम है हमारे पास फ्री स्पेस से, फाइव एम बी हमारे पास खाली पड़ी है, लेकिन फोर एम बी का वो रिक्वेस्ट कर रहा है, हम दे सकते हैं, लेकिन इसमें एलोकेट नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि वो कंटिग्यूअस नहीं है। अगर वो कंटिग्यूअस होती तो हम उसे एलोकेट कर देते। तो External fragmentation में ये होता है कि आपका मेमोरी, टोटल मेमोरी स्पेस तो फ्री स्पेस जो है वो अवेलेबल है, बट हम उसको स्टोर नहीं करा सकते क्योंकि वो कंटिग्यूअस नहीं है। Internal fragmentation एक और आती है term, internal fragmentation. Internal fragmentation क्या होता है हमारा? Internal fragmentation सपोज कि यहीं पे एक एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। सपोज अब फोर एम बी को हटा के हमने कहा टू एम बी की आई, या हमने कहा वन एम बी की कोई प्रोसेस आई और हमें लोड करनी है, तो अब क्या करेंगे हम, हमने कहा थ्री एम बी में आप कर लीजिए, तो इसमें क्या हुआ, आपकी बाकी का जो है वो बचा। अब ये जो बचा टू एम बी स्पेस फ्री हो गया, ऑक्यूपाई किया कितना, वन एम बी, थ्री एम बी में से उसने कितनी लोड करी, सिर्फ वन एम बी यूज़ करी, बाकी की टू एम बी जो है वो फ्री हो गई। तो अब क्या हुआ, स्पेस तो मेरे पास बच गया, लेकिन क्या मैं इसमें स्टोर करा सकती हूँ? नहीं, क्योंकि अगर एक बार कोई भी मेमोरी एलोकेट हो जाती है किसी प्रोसेस को, वो दूसरी बार किसी और को एलोकेट नहीं की जा सकती। तो अगर देखा जाए तो मेरे पास ये भी अवेलेबल है इंटरनल, है ना, और लेकिन इसमें हम नहीं कर सकते। तो ये वाली जो प्रॉब्लम होगी वो कहलाती है Internal fragmentation, कि आपने वो यूज्ड है, वो ब्लॉक यूज्ड है, लेकिन हम उसे यूज़ नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि उसमें आधे में स्टोर है। तो या तो मैं पूरा ही मुझे हटाना पड़ेगा, उसमें से पूरा ब्लॉक फ्री करूँगी, और अगर नहीं करूँगी तो वो यूज्ड नहीं की जाएगी। तो ये वाली प्रॉब्लम मेरी कहलाएगी Internal fragmentation. और अगर मेरे पास अलग अलग ब्लॉक फ्री हैं तो वो क्या हो जाएगा, और लेकिन फिर भी मेरे पास एलोकेट Contiguous allocation नहीं है, तो वो कहलाएगा External fragmentation. तो ये दोनों डिफरेंट है।
तो अगर मैं फिक्स्ड की बात करती हूँ, Contiguous memory allocation में फिक्स्ड जो है उसमें ये दोनों प्रॉब्लम्स जनरेट होती हैं, इन External fragmentation और Internal fragmentation. अब हम बात कर सकते हैं वेरिएबल की। वेरिएबल का मतलब क्या हुआ कि मेरे पास मैंने ब्लॉक नहीं बनाया, मेरे पास टेन एम बी की एक मेमोरी थी। मेरे पास सबसे पहले अगर मैं इसी एग्जाम्पल को ले लूँ कि थ्री एम बी की आई तो मैंने क्या करा, एक ब्लॉक बनाया थ्री एम बी का और उसको एलोकेट करा दी। फिर आया टू एम बी का, तो मैंने इसी में से इसका ब्लॉक बनाया टू एम बी का, तो मैंने इसको करा दिया मैंने इसको, ठीक है। अब उसके बाद सपोज़ करो अब हमें फोर एम बी की नीड हुई कि फोर एम बी की रिक्वेस्ट आई, तो हम क्या करेंगे, अब हम फोर एम बी का लेंगे, ठीक। क्योंकि इसमें मेरे वेरिएबल लेंथ का है तो मैं जितना चाहूँ अपना बना सकती हूँ, अपने आप जितनी रिक्वेस्ट होगी वो मेमोरी का ब्लॉक उतना हो जाएगा, दे दिया जाएगा और उसके बाद फ्री स्पेस छोड़ दिया जाएगा। तो रेस्ट ऑफ द memory कितनी बची, वन एम बी, ठीक। फोर एम बी की मेरी एलोकेट हो चुकी है ये। तो अब इसमें क्या है, हमारी कौन सी प्रॉब्लम दूर हो गई, Internal fragmentation. तो जो Internal fragmentation की प्रॉब्लम हमारी जनरेट हुई थी किसमें, फिक्स्ड कंटिन्यूअस एलोकेशन में, वो वेरिएबल में नहीं होगी क्योंकि हमारा फिक्स्ड नहीं है। जब फिक्स्ड नहीं है तो हमारे पास हम जितनी चाहें, हमारी जितनी नीड है हमने उतनी ले ली। थ्री एम बी जैसे हमने लिया तो यहाँ पे हमने थ्री एम बी का ब्लॉक बना लिया, टू एम बी का लिया तो टू एम बी का। लेकिन फिक्स्ड में क्या हो रहा था यहाँ पर कि हमारे ब्लॉक्स उतने पहले से डिसाइडेड थे, तो हम सेम तो हमारी आ ही नहीं सकती, किसी भी प्रोसेस का सेम साइज़ की अवेलेबल हो ये तो पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है कि सारी स्पेस उसी सेम स्पेस की हो और उतने में ही आ जाए। तो हम अपनी मेमोरी वेस्ट ना करके हम क्या करेंगे, अपना हम वेरिएबल के थ्रू अपना एक प्रॉब्लम दूर कर सकते हैं जो कि Internal fragmentation की हो रही है। लेकिन हाँ, External fragmentation अभी भी इसमें रहेगी। वो कैसे कि सपोज कर लीजिए कि मैंने ये थ्री एम बी का दे दिया, टू एम बी का दे दिया, फोर एम बी, अब ये वन एम बी है। अब कोई भी जब प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है तो वो फिर से फ्री कर देगी स्पेस। तो सपोज़ कर लीजिए कि यहाँ पर टू एम बी वाली जो है फ्री हो गई, अब मेरी यहाँ पे फ्री हो गई, अब ये स्पेस फ्री हो गया। तो जब ये फ्री हो जाएगा स्पेस तो हम इसमें एलोकेट कर सकते हैं। अब हमारे पास थ्री एम बी की कोई आई, तो अब हमारे पास टोटल स्पेस कितना है, two M B plus one M B free हो गया। लेकिन अभी भी हम इसको एलोकेट नहीं करा सकते, क्यों? क्योंकि हमारे पास Contiguous नहीं है। और ये हम हमारा जो Contiguous memory allocation है वो कहता है कि आपका Contiguous ब्लॉक होने चाहिए, ठीक है। तो Contiguous memory allocation में हम External fragmentation की तो प्रॉब्लम बनी रहेगी, हाँ हमारी Internal fragmentation की प्रॉब्लम जो है वेरिएबल Contiguous allocation में दूर की जा सकती है, ठीक है। तो अब इसमें बात कर सकते हैं, ये तो हुआ contiguous memory allocation. Non contiguous का क्या मतलब है कि भाई हमारा जैसे यहाँ पे है कि सपोज़ करो मैंने यहाँ पे कुछ ब्लॉक्स बना दिए हैं, मेरे पास अवेलेबल हैं और मुझे जितने की नीड होगी, सपोज़ करो वन एम बी की है, यहाँ पे अलग अलग स्पेस का दे रखा है या सेम साइज़ का भी दे रखा है, डजेंट मैटर, जैसा भी आपका डिवाइड किया जाएगा वैसे होगा। तो टू एम बी का बना है, यहाँ पे वन एम बी का है, ठीक, यहाँ पे वन एम बी का है, फिर थ्री एम बी का आ गया, फिर हमारे पास क्या आ गया, वन एम बी का और ले लिया, फिर फिर वन एम बी का और ये वन एम बी का। तो अब मुझे अगर नॉन Contiguous allocation की बात करें तो नॉन Contiguous का मतलब हो गया कि मैं ये कहीं पे भी कर सकती हूँ कि एक मेरा जो यहाँ पे है, सपोज़ कर लो एक डेटा यहाँ पर है अवेलेबल फाइव एम बी का है, ठीक, तो एक यहाँ पे ले लिया, और या थ्री एम बी का मैंने कहा तो एक यहाँ पे ले लिया, एक कहीं यहाँ पे भी लूँ। अगर Contiguous एलोकेट नहीं करनी भी है तो उसको पता होगा कि इसके जो नेक्स्ट जो सबसे लास्ट वाला होगा डेटा, उसके पॉइंटर पता होगा कि एड्रेस कहाँ है, इसका एड्रेस इसको पता होगा और ये यहाँ पे भेज देगा, ठीक। फिर अगर मुझे यहाँ से फोर एम बी का सपोज होता और ये पहला होता ब्लॉक, ये दूसरा और ये तीसरा, ठीक है, ये थर्ड वाला ब्लॉक होता और यहाँ पे मैं कर रही होती, तो इसके लास्ट वाले पॉइंटर को पता होता है इसका फर्स्ट एड्रेस, ठीक। तो ये नॉन Contiguous allocation, जैसे कि हम लिंक लिस्ट में करते थे कि भाई नोट्स होती थी, हम जो बात डिस्कस कर चुके हैं पहले, तो ये जो है तरीका ये हमारा कहलाता है नॉन Contiguous, कि भाई यहाँ पे कोई भी Contiguous नहीं है, जहाँ हमें जगह मिली हमने अपना डेटा स्टोर कर दिया। तो इसमें हमारा जो है ये External fragmentation की प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। तो ये हुआ नॉन Contiguous allocation. अब जैसे यहाँ पे बात चल रही थी कि जो External fragmentation है उसको हम दूर कैसे कर सकते हैं, उसका एक सॉल्यूशन है compaction. Compaction, ठीक है, ये किस लिए ये है, compaction का मतलब क्या है कि हमने जैसे यहाँ पे क्या हो रहा था, External fragmentation क्या है हमारा कि भाई हमारे पास स्पेस तो है लेकिन हम उसे एलोकेट नहीं कर पा करवा पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो Contiguous नहीं है। तो हमने क्या करा, जितना यूज्ड डेटा या सॉरी यूज्ड memory है उसको एक साइड कर दिया। जैसे यहाँ पे हमने क्या करा कि यूज्ड वाली जो भी थी हमने उठा उठा के यहाँ पे कर दिया, ये यूज्ड हो गई और ये अनयूज्ड हो गई। अनयूज्ड का मतलब हो गया कि भाई जो भी खाली है अब इसमें आप करिए, लेकिन इसमें हमारा टाइम बहुत लगे जाए, टाइम बहुत लगेगा। क्यों? क्योंकि हम उठा उठा के जो भी उसके पास जो खाली जगह है हम एक साथ करेंगे उसको, क्योंकि Contiguous है ये, ठीक है। तो पहले अगर हम इसको एक जगह कर देंगे जितनी यूज़ की हुई है, उसके बाद उसका एड्रेस भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए हमें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, एल्गो लगानी पड़ेगी, उसके बाद हमारे जो खाली स्पेस होगा वो एक तरफ आ जाएगा। तो ये सॉल्यूशन तो है, बट हम उससे बेटर है कि हम नॉन Contiguous allocation यूज़ कर लें। बहुत इजी भी है कि आप उसको कर लें। तो उसके लिए हम आगे बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में नॉन Contiguous allocation के बारे में, ठीक है। तो ये आपका जो है जो टू टाइप्स मैंने आपको बताया कि contiguous and non contiguous memory allocation, ये दो प्रॉब्लम्स जनरेट होती हैं अगर मैं समराइज़ करूँ, External fragmentation और Internal fragmentation. Contiguous में आपका जो है फिक्स्ड वाले में तो दोनों प्रॉब्लम आकर होती हैं, लेकिन वेरिएबल में क्या होता है, Internal fragmentation को हम रिमूव कर सकते हैं, बट External fragmentation तब भी इसमें बना रहेगा, ठीक है। सो वीडियो में आप लोगों को समझ में आ गया, वरना फिर से रिवाइंड करके देख लीजिएगा, कोई कंसेप्ट समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। Thank you.